ॐ नमः शिवाय। आज का जो हमारा यहाँ पे चर्चा का विषय है, ये है उल्लू की साधना। और जो लोग, ये उन लोगों के लिए है जो निडर हैं, जो मौत से नहीं डरते या किसी भी प्रकार की खतरे से खेल सकते हैं, ये वीडियो उनके लिए है और कृपया वही इसका प्रयोग करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि उल्लू की जो साधना है उसका असर उल्टा पड़ जाता है। उल्टा पड़ने का मतलब है ऑन द स्पॉट डेथ. आप उसी वक्त प्राण त्याग देंगे या उल्लू आपको मार डालेगा। हालांकि ये सुनने में बहुत काल्पनिक लगता है, लेकिन ये वास्तव में होता है। बहुत से लोग शायद मेरी बात से सहमत ना भी हों, लेकिन आपको मैं बता दूं, अगर आप उल्लू की साधना करते हैं और उल्लू की साधना में आपको विशेष प्रकार के बीज मंत्र जाप करने होते हैं और ये मंत्र उल्लू के लिए ही बने होते हैं खास, जिससे कि फिर उसके अंदर ऐसी अद्भुत शक्ति आती है कि वो बोलना शुरू करता है जैसे हम और आप बात करते हैं। उल्लू को 40 से 41 दिन तक जगा के रखना पड़ता है। हालांकि ये बहुत ही प्रचंड होता है और उल्लू को जब आप जगा के रखते हैं 41 दिन तक, तो पहले तो वो कुछ नहीं बोलता, आपको लगेगा कि कोई भी प्रभाव नहीं हो रहा है, लेकिन जब इकतालीसवां या चालीसवां दिन आता है तब उल्लू आपसे जैसे इंसान बात करते हैं वैसे बात करने लगता है। और मैं आपको ये बिल्कुल नहीं कहूँगा कि आप ये साधना करें, उल्लू को पकड़ें। मैं सिर्फ ये आपको जानकारी के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत से साधक मेरे से अप्सरा साधना, उल्लू साधना, कर्ण पिशाचिनी, इन सब चीज़ों के बारे में पूछते हैं, तो मैं उनको ये बताता हूँ। और ये ज्ञान बिल्कुल 100% सत्य है, बिल्कुल खरा सोना है। आप इसको अगर, अ, अगर आप इसको अपने जीवन में उतारेंगे या प्रैक्टिकल करके देखेंगे तो आप इसका जो रिज़ल्ट है वो देख सकते हैं। लेकिन आप ऐसा ना करें, यही मैं आपको कहूँगा, क्योंकि उल्लू की साधना करना कोई बच्चों का काम नहीं है। इसको वही व्यक्ति कर सकता है जिसने पहले भी कोई साधना की हो। क्या होती है उल्लू की साधना, कैसे किया जाता है उल्लू को प्रसन्न, और क्या है इसके फ़ायदे। उल्लू की साधना अगर आपने कर ली, पहले मैं आपको फ़ायदे बताता हूँ। उल्लू की साधना के बाद आपको ये पता लग जाता है कि आपके साथ क्या होने वाला है, फला व्यक्ति के घर में क्या है, या उसने अभी कौन से रंग के वस्त्र पहने हैं, या वो अभी क्या कर रहा है। आप उल्लू की सहायता से गड़ा हुआ धन भी देख सकते हैं या आपको मालूम पड़ जाएगा उल्लू के द्वारा कि कहाँ पर धन गड़ा हुआ है और आप सेकंडों के हिसाब से खरबपति, अरबपति बन सकते हैं। ये बहुत मामूली बात है, इसीलिए लोग या ज़्यादातर तांत्रिक उल्लू की तलाश में रहते हैं। उल्लू की भी किस्में होती हैं। जो सफ़ेद उल्लू होता है वो सबसे ज़्यादा इन सब चीज़ों में कारगर होता है। जिस प्रकार हर चीज़ की किस्में होती हैं, अलग अलग किस्म के होते हैं और उनके प्रभाव भी वैसे होते हैं। तो सफ़ेद उल्लू का अगर आप करते हैं प्रयोग तो बहुत ज़्यादा उसका आपको आ, उसका रिज़ल्ट मिलेगा, मतलब उसका प्रभाव बहुत अधिक होता है। ये प्राकृतिक है। और ज़्यादातर vashikaran जो कि अत्यंत प्रचंड कामकांड vashikaran होते हैं, यानी कि यहाँ पे किया और वहाँ पे असर सेकंडों के हिसाब से, उसमें उल्लू जैसे इंसान के फेस जैसे, इंसान के चेहरे जैसे जो जानवर होते हैं, जैसे कि उल्लू या सांप, जिनकी दोनों आंखें सामने होती हैं, तो इनके दिल, दिमाग और गुर्दे निकाल लिए जाते हैं और इनको ज़मीन में दफना कर इनके ऊपर प्रयोग किया जाता है। तब ये ऐसे अद्भुत चमत्कार होने लगते हैं कि आपको लगेगा कि ये मुझे पहले क्यों नहीं पता था। और रही बात उल्लू की साधना की, तो उल्लू की साधना में आपको पहले कम से कम दो महीने पहले से अपने आप को तैयार करना है। आपको जगने की कोशिश करनी है उल्लू के साथ साथ जितना हो सके, लेकिन क्योंकि हम व्यक्ति, हम मनुष्य मात्र इतना नहीं जग सकते, इसलिए आपको किसी न किसी की सहायता लेनी होगी, क्योंकि अगर उल्लू ज़रा सा भी सो गया तो फिर शुरू से सिलसिला शुरू करना पड़ेगा और इसमें बहुत समय लग जाएगा। तो आपको दो या तीन व्यक्ति रखने पड़ेंगे जो यदि आप सो जाएं तो वह काम करें और उल्लू को सोने ना दें या किसी भी प्रकार से आप उल्लू को ना सोने दें। और उसके बाद जब इकतालीसवां या चालीसवां दिन होता है तो उल्लू अपनी ख्वाहिशें बताने लगता है, अपने फ़ायदे बताता है या अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश करता है। लेकिन ये तभी होता है जब आप साधना को सही तरीके से करते हैं। उल्लू की साधना के लिए आपको उल्लू को मांस खिलाना पड़ता है, हड्डियाँ खिलानी पड़ती हैं जो कब्रिस्तान से लेके आनी पड़ती हैं, उनको पीस के दूध में उबाल के फिर आपको वो खिलाना पड़ता है और वो उसका बहुत ही पसंदीदा खाना भी होता है एक तरह से। उल्लू जब साधना में होता है तो उसको एक नशा हो जाता है और ये नशा उन मंत्रों से ही होता है। और जब वो ये चीज़ खाता है जो आप उसे खिलाएंगे, हड्डियाँ दूध में गर्म करके, तो फिर उसके बाद जो चीज़ होती है वो आपके रोंगटे खड़े कर देगी। उल्लू आपसे बातें करेगा। और ये वाक़या आप अपनी ज़िंदगी में देख सकते हैं। जो लोग अभी मुझे पहली बार सुन रहे हैं वो सोच रहे होंगे कि ये आप क्या बोल रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है, जानवर कैसे बोल सकता है।
बोलने को तोता भी बोलता है इंसान की तरह, और वो भी एक पक्षी है, और उल्लू भी एक पक्षी है और ये भी इंसानों की तरह बोलता है और इसकी आवाज़ तोते से भी ज़्यादा क्लियर होती है। ये आपको सब कुछ बताएगा, आपका भूत भविष्य, आप जो भी पूछना चाहते हैं। शर्त है कि आप उल्लू की साधना में परिपक्व हों। जब आपके इकतालीस दिन हो जाएंगे फिर ये आपको बोलेगा, ये पूरा बचने की कोशिश करेगा, लेकिन आपको इसे नहीं छोड़ना। ये आपको हर वो लालच देगा, हर मुमकिन कोशिश करेगा कि आप इसे छोड़ दें। यदि आपने छोड़ दिया तो आप उसी वक्त मर जाएंगे। इसलिए आपको उल्लू को नहीं छोड़ना है। आपको उल्लू से कुछ भी पूछना है, सिर्फ अपनी मौत नहीं पूछनी। अगर आपने वो भी पूछा तो भी आप उसी वक्त मर जाएंगे। ये कुछ नियम होते हैं, हर चीज़ के नियम होते हैं। जैसे हम कोई भी उपाय करते हैं या totka करते हैं तो उसमें सावधानियाँ होती हैं और उसके भी नियम होते हैं। तो हर जो कि हर इल्म में या हर ये जो चमत्कारी चीज़ें होती हैं इनमें इनके नियम होते हैं अपने ही और इनके अपने कानून। अगर उनको तोड़ा तो आपको <laughs> जो सज़ा भुगतनी पड़ेगी वो शायद मौत ही होगी, क्योंकि इनके प्रभाव भी बहुत हैं और दुष्प्रभाव उससे भी ज़्यादा। तो आप इकतालीस दिन तक करिए, उसके बाद उल्लू बोलेगा। आपको खिलाना है उल्लू को हड्डियाँ दूध में गर्म करके, थोड़ा जब गर्म करेंगे तो वो खीर जैसी हो जाएगी। उसके बाद वो खिलाइए और उल्लू से बड़े आसानी से खाएगा। और उसके साथ आपको उल्लू को मांस खिलाना है, कोई भी मांस जो वो नॉर्मली खाते हैं या कहीं से भी आपको मिल जाएगा। जो उल्लू पालते हैं वहाँ पर भी आपको उनके बारे में जानकारी मिलेगी और वहाँ से भी उनका खाना ले सकते हैं। और उसके बाद वो आपको सब कुछ बताएगा। और दूसरी बात रही ये, जब आपकी साधना कंप्लीट हो जाए, पूरी हो जाए, तो आपको उल्लू को मतलब छोड़ना नहीं है। आप कहीं सोचे कि हम इसे छोड़ देंगे, अगर आप छोड़ देंगे तो वो आपको, आपकी आंखें जो है उनके ऊपर हमला करेगा, आप बच नहीं सकते उसकी हमले से। क्योंकि जब वो बताता है, कुछ भी चीज़ बताएगा, तो उसके अंदर एक ऐसी शक्ति होती है जो कि हमारी और आपकी समझ से बाहर है। बहुत सी शक्तियाँ इस संसार में ऐसी हैं जो हमें लगता है कि ये सब बकवास है, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन जब कहीं चमत्कार हो जाता है तो हमारी आंखें खुले की खुली रह जाती हैं कि ये कैसे हो गया। तो उल्लू की साधना कुछ इसी प्रकार है और यही प्रयोग आपको करने हैं। उल्लू की साधना के बाद आपको उल्लू की गर्दन जो है वो धड़ से अलग करनी होगी अपने बचाव के लिए, तभी आपकी जो साधना है वो पूर्ण होगी। पूर्ण तो वो पहले भी हो जाती है, लेकिन आपके बचाव के लिए आपको उसको आ, मारना पड़ेगा। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो है, इसमें आप बिल्कुल भी ऐसा करने का प्रयास ना करें क्योंकि ये बहुत ही ख़तरनाक है और बिना गुरु के तो ये करना भी नहीं चाहिए। बिना गुरु के अगर आप करेंगे तो एक बेवकूफ़ी मात्र होगी।
और उल्लू के और भी बहुत सारे प्रभाव हैं। उल्लू को अगर आप उल्लू की पंख मिले आपको तो आप उल्लू की पंख से भी बहुत सारे उपाय कर सकते हैं। उल्लू का अगर दांत मिले वो भी बहुत प्रभावशाली होता है। उल्लू का नाखून भी बहुत प्रभावशाली होता है, या यूँ कहिए उल्लू अपने आप में हर किस्म में बहुत प्रभावशाली है। और अगर सफ़ेद उल्लू है तो सोने पे सुहागा। तो अगर आप भी ऐसी साधनाओं के बारे में और जानना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं आपको उन सच्चाइयों से वाकिफ़ करा सकूं जो कोई नहीं बताता, या वो साधनाएं या वो इल्म जो आज के समय में बहुत कम लोग जानते हैं। और मेरी उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, फटाक से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को इतना शेयर कर दीजिए कि सभी हमारे साथ इस चैनल पे जुड़ें, ताकि मैं आपके लिए लाऊं और भी ऐसी रहस्यमयी चीज़ें जो आज के समय में भी काम करती हैं। याद रखिएगा, चीज़ें चाहे कितनी भी पुरानी क्यों ना हो जाएं, इनके अंदर ताकत, इनकी जो शक्तियां हैं, ये सालों साल बिल्कुल वैसे ही रहती हैं। और अगर जिस इंसान ने एक बार कोई साधना कर ली या कोई चमत्कार उसके जीवन में हो गया तो उसको इस संसार से एक तरह से मोह उठ जाता है, क्योंकि उसको पता चल जाता है कि ये जो जीवन है ये सिर्फ एक धोखा है। अंतमति सो गति, यानी कि अंत में जो हमारे दिमाग में होगा, हम हमारी आत्मा उसी के पास चली जाती है। इसीलिए जब आपने देखा होगा कोई व्यक्ति मरता है तो उसे गीता या कोई भी ऐसा पाठ सुनाया जाता है ताकि इसकी जो आत्मा है वो परमात्मा में विलीन हो जाए। इसीलिए हमेशा परमात्मा को याद करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अभी से आप प्रैक्टिस करेंगे तभी अंत समय में उस लायक बन पाएंगे कि उसको याद कर सकें। और इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देना चाहूँगा। कमेंट सेक्शन में सभी मुझे बताइए कि आप अगली वीडियो कौन सी चाहते हैं, कौन से टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, ताकि मैं उसी टॉपिक पे वीडियो बना के और भी ज़्यादा आपके नज़दीक आऊं और इसी प्रकार से हमारा जो Durlabh Samagri का यहाँ पे परिवार है वो और बड़ा बने। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर बताइए कि क्या आप आपने अपने जीवन में क्या भी ऐसी कोई साधना करी है या करने जा रहे हैं, या कोई भी ऐसा विचार हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओम नमः शिवाय।